नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप live cities देख रहे हैं। बिहार की सियासत को समझना हो तो जातियों को देखना पड़ता है। देखिए, बिहार की सियासत और राजनीति की अगर हम बात करें और जाति की बात ना करें तो ये थोड़ा अधूरा अधूरा लगता है। किस जाति को कितना सम्मान मिला, किस जाति को कहाँ ठेस पहुँची है, ये बातें हम समझेंगे। ये वीडियो ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में बहुत सारे फैक्ट्स हैं, बहुत सारी जानकारियाँ हैं जिसे आप समझेंगे और जो लोग नाराज़ हैं उनके बारे में बताएंगे, किनकी मजबूती बढ़ी है उनके बारे में बताएंगे। हमारे साथ बिहार के वरिष्ठ पत्रकार अरुण पांडे जी हैं, कुछ आंकड़ों के साथ हम बैठे हैं। ये तो पहले शुरुआत करते हैं कि बिहार की राजनीति की बात करें तो यहाँ जाति आ जाती है, नहीं? कल तो नरेंद्र मोदी ने भी कई जातियों का नाम ले लिया
नहीं, बिहार में जाति तो एक सच्चाई है ना, राजनीतिक और सामाजिक बने इसी के इर्द गिर्द पूरा।
है।
इस बार तो के चुनाव में, अठारहवीं लोकसभा के चुनाव में तब तो मुद्दे गौण हो गए हैं, मुद्दा विहीन हो गया है। अब तो कहिए कि जन सरोकार का मुद्दा नहीं, जनभावना उभारने वाले मुद्दे। आज जात के आधार पर अब पहले तो कैंडिडेट फिट किए गए, उस आधार पर कंस्टिट्यूएंसी की पहचान हुई और उसी सामाजिक समीकरण को साधने के लिए कैंडिडेट्स दिए गए। और अब उसी में जब से कैंडिडेट्स दिए गए तो एक बार देखना होगा कि जो आपने बात कही अपनी प्रारंभिक चर्चा में कि वोट के लिहाजन जाति एक सच्चाई है और इसमें कौन अभी कैंडिडेट सीट पाने में अव्वल रहा, कहाँ नाराज़गी है, और फिर इसी कारण से विभिन्न क्षेत्रों में जो जात की गोलबंदी हो रही है उसको एक बार समझने की ज़रूरत है। ये चुनाव के नतीजे को बड़ा इफेक्ट करेगा। जहाँ कहीं लड़ाई भी सीधी हो गई है, ट्रेंगुलर फाइट हो गई है, ये जाति गोलबंदी के ही कारण हुआ है। तो जो आपने चर्चा की है बिहार में, जो अपने हम चाहते हैं live cities के व्यूअर्स को ये समझें, यदि बिहार में जाति एक सच्चाई है और कोई दल इससे अछूता नहीं है।
तो ये भी सच्चाई है ना सर कि लोगों ने इसे अपनाया है, तभी तो ये हावी है।
हाँ हाँ, अपनाया है, लोगों ने अपनाया है। पूरी राजनीति को इसी को इसी धुरी बना दी गई है। तो जब आप इसी आधार पर, जात के आधार पर आप राजनीति साधेंगे, मतदाताओं को साधने की कोशिश करेंगे, आज जात का लीडर उभरता है। तो ये अलग है कि जब एक स्थापित हो जाता है तो पहले वो स्वयं को देखता है, फिर अपने बाल बच्चा परिवार को देखता है, तब फिर जाति है, तब समाज और कुछ होता है।
ऐसे परिवारवाद का एक उदय होता है।
हाँ, ये होता है। तो अब जो आपने चर्चा की है
ना, हम हम चर्चा कर रहे हैं आज सवर्ण समाज को लेकर के, खास करके अगर हम राजपूत समाज की हम बात करें तो देखिए राजपूतों का वोट जो है वो शुरू से एनडीए को रहा है, लेकिन आरजेडी की ओर भी शिफ्ट रहा है। इस बार अगर हम कैंडिडेट्स की बात करें तो कैंडिडेट्स में एक भारी उथल पुथल देख रहे हैं। एनडीए वर्सेस इंडिया में अगर हम राजपूत समाज की बात करें, कई ऐसे नेता हैं जो भी चुनाव के समय में जो इधर से उधर चले गए, यानी कि एनडीए की ओर चले गए, तो उन्होंने उसकी मजबूती बढ़ाई है।
नहीं, देखिए, एक तो पहले अभी आपने देखा कि बिहार एक वैसा राज्य है जो आज़ादी के बाद पहली बार यहाँ कास्ट सेंसस, जिसको कहिए कास्ट सर्वे कराया गया।
जातीय गणना।
हाँ, जातीय गणना हुई, जात का सर्वे हुआ, जात की गिनती हुई और जो यहाँ बिहार में जो जाति की सर्वे की रिपोर्ट आई, उसमें अभी आप सवर्णों की बात आप कर रहे हैं, तो बिहार में जो खास करके हिंदू सवर्ण जातियाँ हैं उसमें बात करें तो आबादी करीब ग्यारह फीसदी आबादी है बिहार में सवर्णों की, हिंदू सवर्णों की, जिसमें three point six six five percent Brahmins हैं, three point four five percent Rajput हैं, two point eight six percent Bhumihar हैं और जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट कायस्थ है यहाँ।
का ये लाला जी भी लोग कहते हैं।
ये मैं आप हाँ, जिसको कायस्थ मतलब लाला जी लोग कहते हैं। तो यही बिहार में जो अभी जाति सर्वे की रिपोर्ट आई है, अब ये अलग है कि इसमें कई जाति समूह ने इस रिपोर्ट को बहुत तबीयत से इसको स्वीकार नहीं किया। वो कहा कि इसमें कहीं ना कहीं जानबूझ करके कुछ जाति विशेष को बढ़ा चढ़ा कर दिखाने की कोशिश हुई, कुछ को जानबूझ करके। इसमें खास करके वैश्य समाज को ये बड़ी शिकायत रही।
जी।
जो जाति रिपोर्ट आई उसमें सर्वाधिक साढ़े चौदह परसेंट के करीब यादव हैं और बिहार में छत्तीस परसेंट अति पिछड़ी जातियां हैं जो एक सौ बारह जात आती है, और इसी तरह से पिछड़ी जाति है जो सत्ताईस परसेंट मतलब तिरसठ परसेंट यहाँ बिहार में पिछड़े अति पिछड़े की आबादी है। और हिंदू मुस्लिम जो सवर्ण मुस्लिम से भी हैं उनको जोड़ करके लगभग सोलह परसेंट सवर्ण जातियाँ हैं। अब जो बात अभी आई कि इस रिपोर्ट के बाद जिसकी जितनी आबादी उतनी हिस्सेदारी, ये एक बहस छिड़ी थी। अब जो आपने अभी बात की कि अभी राजपूत समाज के लिए आप बात कर रहे हैं, देखिए बिहार में सब कुछ के अलावा जो एक अभी तक का जो चुनावी परिदृश्य देखने को लिए राजनीति राजपूत एक सियासी राजनीति को एक कहीं ना कहीं लीडरशिप देने वाली जात रही है, एक खास सहभागिता रही है। इसको उस हिसाब से साधने के लिए हर जाति ने अपना प्रयास किया है। इस अठारहवीं लोकसभा के चुनाव में तो यदि एनडीए की सूची आप देखेंगे, चालीस लोकसभा सीटें में बीजेपी में पांच राजपूत जाति के कैंडिडेट्स हैं।
हम्म।
आप चाहेंगे कि उनका नाम का भी उल्लेख करना, हमारे व्यूअर्स जानना चाहें कि सत्रह सीट के लिए बीजेपी लड़ रही है, उसमें कौन पांच राजपूत हैं?
जी। हम्म। जी। जी।
तो राधा मोहन सिंह, आर के सिंह, फिर
राजीव प्रताप रूडी, हम्म, जनार्दन सिंह सिग्रीवाल, हम्म,
राजीव प्रताप रूडी हैं, जनार्दन सिंह सिग्रीवाल हैं, और फिर सुशील कुमार सिंह हैं जो औरंगाबाद के हैं।
और औरंगाबाद जी।
तो ये पांच तो हो गए।
इसके अलावा लवली आनंद है, शिवहर से जी।
अब लवली आनंद जदयू की कैंडिडेट है, तो छः इधर से हैं, और एक लोजपा रामविलास से वीणा देवी जो वीणा सिंह वैशाली से हैं, सात हो गए।
वीणा सिंह जो वैशाली से हैं जी, तो हो गए सात। हम्म।
और राजद से जो चालीस सीट के लिए महागठबंधन लड़ रहा है उसमें राजद से एक सिर्फ बक्सर से जो जगदानंद सिंह प्रदेश अध्यक्ष हैं, जो वहाँ से एमपी भी रहे हैं, चुनाव लड़े भी, हारे भी हैं, उनके सुपुत्र को इस बार सुधाकर सिंह को टिकट दिया गया है।
सुधाकर सिंह जो कृषि मंत्री रहे थे।
हाँ, कृषि मंत्री रहे, तो महागठबंधन से सिर्फ एक कैंडिडेट था।
बस इधर से सात उधर से एक।
हाँ, कुछ ऐसी सीटें हैं जहाँ की माना जाता था कि वो राजपूत बहुल क्षेत्र है, वहाँ राजपूत ही। आपको याद होगा आलोक जी, एक समय था कि बिहार में राजद चार सीट जीता था।
जी, 2009 की बात आप कर रहे हैं।
हाँ, 2009 की बात कर रहे हैं। उसमें एक अकेले लालू प्रसाद थे और तीन राजपूत थे, रघुवंश प्रसाद सिंह, उमाशंकर सिंह।
लालू यादव सारण से थे, उमाशंकर सिंह महाराजगंज से थे, इसके अलावा रघुवंश प्रसाद सिंह वैशाली से थे और खुद जगदानंद सिंह जीते थे बक्सर से।
हाँ। हाँ, रघुवंश प्रसाद, हाँ, बक्सर से।
यानी कि लालू यादव सिर्फ एक यादव और तीन राजपूत उनके साथ थे।
हाँ, मैंने एक जदुवंशी और तीन रघुवंशी जीते थे।
जी, 2009 में
हाँ, बाद के दिनों में ऐसे राजद में कई प्रभावशाली जैसे प्रभुनाथ सिंह कभी
प्रभुनाथ सिंह उपचुनाव जीते भी, फिर चुनाव में हारे भी, जीत हार हुई, फिर जेल चले गए।
हारे भी, तो जीता। लेकिन कुछ ऐसी सीटें हैं जैसे औरंगाबाद की सीट, उसको लोग मानते हैं बाबू साहेब लोग मतलब कि चित्तौड़गढ़ कहते हैं।
चित्तौड़गढ़ कहते हैं।
और वहाँ आप सभी जानते हैं कि उस सीट से कभी सत्येंद्र बाबू चुनाव लड़ा करते थे, जीतते रहे। बाद में फिर वहाँ निखिल कुमार जीते, उसे राम नरेश सिंह जिनको वहाँ लूटन सिंह कहते हैं, वो भी जीते।
निखिल कुमार,
उनके सुपुत्र भी हैं सुशील कुमार सिंह, सिटिंग एमपी हैं। लेकिन इस बार महागठबंधन में बड़ी उम्मीद कांग्रेस को बंधी थी कि निखिल कुमार वहाँ फिर चुनाव लड़ेंगे, तो वहाँ से इस बार लालू प्रसाद ने अपना एक नया राजनीतिक समीकरण साधने के लिए, हालांकि वो पिछले ही 2019 के ही चुनाव में हो गया था कि जब जीतनराम मांझी महागठबंधन के फोल्ड में थे लालू जी के साथ, तो उपेंद्र प्रसाद को वहाँ टिकट, वो भी कुशवाहा जाति के थे।
वहाँ तो कुशवाहा को, अभय कुशवाहा को दिया गया।
लेकिन इस बार बहुत उम्मीद बंधी थी निखिल कुमार को कि हम टिकट चुनाव लड़ेंगे और नहीं मिले, लेकिन चला गया वो गठबंधन में, वो सीट नहीं मिली और लालू प्रसाद ने वहाँ रमेश कुशवाहा को वहाँ कैंडिडेट बना दिया।
जी।
एक सीट तो राजपूत वहाँ अपने को महसूस किए कि हमारी सीट छीन गई। एक सीट महाराजगंज थी जो कभी वहाँ प्रभुनाथ सिंह की तूती बोलती थी, अब इस बार वो सीट महागठबंधन में कांग्रेस को मिल गई और प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह के सुपुत्र वहाँ आकाश लड़ रहे हैं।
आकाश से लड़ रहे हैं।
मतलब वो राजपूत की जो सीट कही जाती थी, कभी दो बार वहाँ भूमिहार भी जीते हैं, यानी अब इस बार वहाँ अखिलेश प्रसाद सिंह कैंडिडेट थे। एक वहाँ टिकट के दावेदार थे तारकेश्वर सिंह भी, यानी वो केस में उनका कन्विक्शन हो गया तो वैसे ही वो चुनावी से बाहर हो गए।
उनके बेटे। लेकिन हाँ, लेकिन इस चुनाव के समय हम देख रहे हैं कई ऐसे राजपूत नेता हैं जो इस तरफ थे, अब जब उधर चले गए, हम जैसे ना, नाम गिनवाते हैं, रामा सिंह चले गए, Anand Mohan चले गए उधर।
हाँ। हाँ, बिल्कुल सही।
मतलब Anand Mohan तो पहले महागठबंधन के साथ ही थे, लेकिन जब नीतीश कुमार गए तो उन्होंने नीतीश कुमार के साथ जाना पसंद किया, उनके दोस्त हैं, Anand Mohan चले गए।
हम्म, हाँ।
इसके अलावा अब देख सकते हैं कई ऐसे नाम हैं, अब प्रभुनाथ सिंह के बेटे हैं, वो भी जेडीयू में जा रहे हैं।
नहीं, आप देखिए ना, Anand Mohan के सुपुत्र जो हैं वो तो राजद के एमएलए थे ना, चेतन आनंद।
हम्म। चेतन आनंद।
तो पहले उन्होंने पाला बदल दिया।
हम्म।
बजट सत्र आपको याद होगा, बजट सत्र में ही, सत्र में ही हाउस में उन्होंने पाला बदल लिया था।
ठाकुर के कुएं की पानी से शुरुआत हुई थी।
हाँ, वहाँ से शुरुआत हुई जो मनोज झा ने पार्लियामेंट में जो भाषण दिया था, और वहाँ से उनकी आपत्ति हुई।
हम्म। हम्म।
बाद के दिन में फिर Anand Mohan भी बहुत बिफड़े और फिर तो पाला ही बदल लिया।
Anand Mohan क्या आपको लगता है कि एक शक्ति है अभी शिवहर से उनकी पत्नी चुनाव लड़ रही?
नहीं देखिए, वो Anand Mohan की एक पहचान तो है ही, इसको कैसे आप इनकार करेंगे। कभी तो जो उन्होंने लालू प्रसाद के खिलाफ ही तो रॉबिन हुड बने थे पूरे मीडिया के लिए, तो उन दिनों आप ज़रा याद कीजिए जब मंडल कमीशन का वो दौर उफान पर था, तो Anand Mohan की तो पहचान थी ही, एक बाहुबली नेता की भी छवि बनी।
हम्म।
अब उनके सुपुत्र हैं, फिर लवली आनंद भी सांसद बनी।
हाँ। हम्म।
अब वो लवली आनंद इस बार आपने देखा कि वो रमा देवी जो बीजेपी की सीटिंग सीट थी, मैं मानता हूँ नवादा के बदले, नवादा वो लोजपा की सीट थी, तो वहाँ वो सीट में इस बार बीजेपी लड़ी, जहाँ विवेक ठाकुर राज्यसभा के मेंबर हैं वो लड़े हैं, और बीजेपी ने सीट वो रमा देवी को बेटिकट कर दिया।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
अब वो सीट जदयू को दे दी, लवली आनंद वहाँ से लड़ रही हैं।
तो वहाँ तो जेडीयू ने प्रयोग किया कि महिला भी और Rajput भी, दोनों हो गया।
हाँ, दोनों किया है, लेकिन एक तरह से जो अभी वहाँ बातें आ रही हैं, एक तस्वीर बनी है कि वैश्य समाज वहाँ बड़ा नाराज़ है रमा देवी को भी बेटिकट करने से, और सुनील कुमार पिंटू जो जदयू में थे, कभी तो भाजपा ही से जुड़े थे वो, अब वो भी बेटिकट हो गए वहाँ, तो जदयू के देवेश चंद्र ठाकुर जो परिषद के सभापति वो लड़ रहे हैं, और फिर वहाँ उसका एक असर मोतिहारी में भी पड़ रहा है।
जी। हम्म। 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 वो लड़ रहे हैं। हम्म।
आपने देखा मोतिहारी में जो कैंडिडेट है और वहाँ राजेश कुशवाहा को कुशवाहा प्रयोग किया गया है, तो वैश्य समाज जो है वहाँ कहीं लगता है कि इसके चलते बीजेपी को इन तीन क्षेत्रों में या एनडीए को निश्चित रूप से वैश्य समाज की नाराज़, यही कारण है जो चर्चा है।
हम्म। राजेश कुशवाहा है, वहाँ कुशवाहा प्रयोग किया गया है। लेकिन आ, हमने देखा, हम नॉमिनेशन की तस्वीर दिखाना चाहेंगे। हाँ, एक परेशानी का सबब है, नॉमिनेशन की तस्वीर हम व्यूअर्स को दिखा रहे होंगे जहाँ काफ़ी भीड़ थी लवली आनंद के सभा में, जहाँ पर वैश्य समाज के भी लोग आए थे और आ, उन्हें साधने के लिए जो वैश्य समाज के तमाम जितने नेता हैं एनडीए के, उन्हें उतारा गया था। खुद कुशवाहा समाज से अगर हम बात करें तो बड़े नेता जो हैं सम्राट चौधरी वो गए थे, लवली आनंद तो थी ही, उनके सभाओं में काफ़ी भीड़ थी, मतलब नॉमिनेशन में काफ़ी भीड़ थी, वो तस्वीर दिखा रहे हैं।
देखिए, इस तरह की नामांकन की सभा की भीड़ या फिर चुनावी सभा की भीड़ सो भीड़ तो कुछ जुटती भी है, जुटाई भी जाती है, और वो जो भीड़ जुटती है उसको आप वोट में तब्दील हो जाए, ये बड़ी बात होती है, बड़ी चुनौती वही होती है।
हम्म। हम्म, तो ये बड़ी बात बड़ी बात होती है। हम्म।
मैं मानता हूँ कि शिवहर शिवहर में अब लड़ाई बड़ी सीधी और कांटे की लड़ाई हो गई है।
हम्म।
वहाँ राजद ने भी प्रयोग किया है, रितु जायसवाल को कैंडिडेट बनाया है, वैश्य समाज को दिया है, तो वो एक कहीं ना कहीं दो महिलाओं के बीच महिला हाँ बिल्कुल सही कहते हैं।
हाँ, वैश्य समाज को दिया है। लेकिन Anand Mohan की भी शक्ति है, वो इतने साल के बाद आए हैं तो एक, एक उनका फीडबैक है।
अब तो Anand Mohan की भी प्रतिष्ठा दाव पर है।
हम्म।
Anand Mohan तो जब वो निकले, आपको याद होगा, उसमें तो बीजेपी के खिलाफ बहुत कुछ बोल रहे थे वो, बाद में फिर वो आए इस पाले में आए, फिर जदयू में आए।
जी। लेकिन वो लालू प्रसाद के साथ जाने की भी कोशिश थी, लेकिन लगता है कि वहाँ सम्मान नहीं मिला या जो हुआ
नहीं तो हाँ हाँ बात बिगड़ गई थी ना, आपको याद होगा जब वो उसी दौरान चर्चा आई थी कि Anand Mohan बात करना चाहते थे लालू जी से, तो वो मनोज झा पर बहुत तीखी टिप्पणी उन्होंने कर दी थी।
तो बात नहीं हो पाई थी। ठाकुर के कुएं वाले पर।
हाँ, तो उसके बाद फिर वो अंतः भाजपा जो है वो ये राजद मनोज झा के पीछे खड़ा हो गई, और वो तेजस्वी ने तो जस्टिफाई किया कि कोई गलत बात तो उन्होंने की नहीं थी।
हम्म। हम्म।
वो आप जो जिस संदर्भ में उन्होंने चर्चा की थी वो उसको लोगों ने गलत समझा।
अब हम बात करते हैं रमा सिंह की और प्रभुनाथ सिंह के बेटे, ये दोनों भी अब कह रहे हैं कि हम, रमा सिंह तो चले ही गए लोजपा में वापस।
देखिए, वो रामा सिंह तो राजद के साथ जुड़े थे पिछले, जब से वो लोजपा से अलग हुए थे, और बड़ी उम्मीद थी कि या तो वो वैशाली से लड़ेंगे नहीं तो शिवहर से लड़ेंगे।
हम्म। हम्म।
अब ये दोनों जगह बात नहीं बनी। इस बार तो प्रयोग किया है वहाँ, वैशाली की सीट कभी रघुवंश प्रसाद सिंह वहाँ से हुआ करते थे, अब तो रघुवंश प्रसाद सिंह नहीं रहे तो उनके सुपुत्र भी बहुत उम्मीद लगाए थे।
आरजेडी से। हम्म। हम्म।
पहले तो वो नीतीश कुमार के करीब होने की कोशिश हुई, एक बहम भी हुआ, हाँ, लेकिन अब कुल मिला जुला करके अब वो सीट इस बार लालू जी ने वो प्रयोग किया है कि वहाँ भूमिहार कैंडिडेट मुन्ना शुक्ला हैं, उनको उम्मीदवार बनाया है।
हम्म। उनकी पार्टी में ज्वाइन भी किया था। जी। तो रमा सिंह आपको पता है कि शिवहर में भी, क्योंकि शिवहर में वो Anand Mohan के पक्ष में प्रचार करेंगे, लवली आनंद के पक्ष में प्रचार करेंगे, तो फैक्टर हो जाएंगे वहाँ,
हाँ हाँ, रामा सिंह का तो एक अपना है ही प्रभाव तो माना जाता है, और इसको अपकमिंग जो असेंबली का चुनाव उसको ध्यान में रखेंगे यदि तो वो इफेक्ट पड़ेगा ना।
हम्म। उसमें भी इफेक्ट पड़ेगा,
रामा सिंह एक कहीं ना कहीं उस चुनाव में भी जो तेजस्वी के करीब थे, तो था कि रामा सिंह न सिर्फ अपने क्षेत्र में बल्कि वो वैशाली में भी, राजपूत लोग पर, हाजीपुर में भी तो एक प्रभाव है, वो फिर इस पाले में आ गए हैं वो।
हम्म। हम्म। और हाजीपुर में भी। अब एक सवाल है बेटे
तो अब प्रभुनाथ सिंह की बात आपने की, अब प्रभुनाथ सिंह के बेटा हैं रणधीर, रणधीर सिंह, अब वो बड़ी उम्मीद लगी थी।
रणधीर सिंह।
कभी आपको याद होगा कि वो कितना करीब थे, कभी नीतीश के भी करीब थे, कभी लालू के भी करीब थे। अब वो चलिए, अब चुनाव अभी लड़ने की स्थिति में वो तो है नहीं।
हम्म।
अब उनके सुपुत्र चुनाव को उम्मीद लगाए थे कि उनको टिकट मिलेगा, अब नहीं मिला।
हम्म।
पहले तो हुआ कि वो बागी बन के लड़ेंगे निर्दलीय, लेकिन फिर बाद में फैसला लिया, मालूम पड़ता है कि वो, वो चुनाव खुद नहीं लड़ेंगे और जदयू के साथ होने की बात उन्होंने कर दी, जदयू में शामिल होने की बात की है।
हम्म। हम्म।
तो ये तो राजद को झटका है ही ना।
मतलब आरजेडी को तो हमको लगता है तो ये तीन नेता जो है वो तो झटका दे ही रहे हैं, मतलब राजपूतों का वोट
हाँ देखिए, कुछ खास जिस क्षेत्र में जिसका प्रभाव होता है तो निश्चित रूप से वो एक झटका तो इसको उस रूप में आप देखें चुनाव के ऐन वक्त कुछ जिसका एक जाना पहचाना नाम हो, समाज से विदकना।
और समाज का भी रख जाना।
फिर एक बात तो है ना कि इस बार जो राजद ने अपनी पार्टी का जो सामाजिक समीकरण एम बाई के अलावा भी डिफरेंट जाति समूह को साधने की कोशिश की लालू प्रसाद ने, उसमें कई कुशवाहा को इस बार उम्मीदवार दिया। आप देखिए कि यादव कैंडिडेट्स की तुलना टोटलिटी में आप करेंगे तो उसके बाद कुशवाहा जाति चाहे वो एनडीए फोल्ड से हो, हाँ बीजेपी ने किसी को नहीं दिया।
हम्म।
बीजेपी में तो भूमिहार समाज को भी एक लगा कि इस बार वो हाफ हो गए और यादव तो साफ हो गए, जो तीन सीटिंग उनके एमपी थे उन्हीं को सिर्फ मिला, जबकि सर्वाधिक चौदह परसेंट साढ़े चौदह परसेंट उनकी आबादी है।
जी। जी जी।
तो कुल मिला जुला कर एक इसका भी असर टिकट बंटवारे में या सीट को लेकर कहीं न कहीं, चाहे वो महागठबंधन को भी और एनडीए को भी, दोनों को इसका विभिन्न जाति समूह की कहीं नाराज़गी झेलने पड़ रही है।
हम्म। हम्म।
और कहीं फिर जो राजद ने यदि कुशवाहा समाज को इस बार गले लगाने की भरसक कोशिश की है, या सहनी को भी साथ करने के बाद मुकेश सहनी को, आपने देखा मुकेश सहनी सन ऑफ मल्लाह कहलाते हैं, उन्होंने भी प्रयोग किया, कोई मल्लाह जाति का इस बार उम्मीदवार नहीं है, उन्होंने भी डिफरेंट सब जैसे, हाँ तो लेकिन एक अभी जो चीज़ें छनकर आ रही हैं क्षेत्र से, जो ग्राउंड जीरो से जो रिपोर्ट आ रही है, इस बार सहनी समाज कहीं ना कहीं वो राजद के लिए ये प्लस किया है।
ये भी बैकफायर करेगा।
जो सवाल उठता था कि भाई पिछले चुनाव में सब कुछ समीकरण रहते हुए राजद का खाता नहीं खुला था, लोग सवाल उठाते थे कि कौन सा कौन सा जाति, कौन सी जाति नई जाति जुटी है।
छूट गई थी।
इस बार भरसक हमें लगता है कि वो सामाजिक समीकरण साधने की जो राजद ने कोशिश की है, कहीं वो फलीभूत होता दिखता है, फलीभूत हो सकता है।
देखिए देखिए क्या समीकरण बैठ रहा है, क्या समीकरण घट रहा है, किसे कितना फ़ायदा हो रहा है, और राजपूत नेताओं के इधर से उधर होने में, यानी कि सम्मान न मिलने के बाद वो एनडीए की ओर जो गए हैं, उससे आरजेडी को भी नुकसान होगा, लेकिन आरजेडी को कुछ मायनों में कहीं जगह पर फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है। इस पूरे चर्चा में आपने समझा है क्या हकीकत है, क्या सच्चाई है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।